तो मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने छत्तीसगढ़ प्रदेश के 90 विधानसभा क्षेत्र के दौरे की शुरुआत हो गई है। शुरुआत में उन्होंने सरगुजा संभाग के सामरी विधानसभा क्षेत्र से किया है। इसको लेकर अब प्रदेश की गलियारों में एक नई सियासत शुरू हो गई है। बीजेपी ने इस दौरे को लेकर मुख्यमंत्री पर तंज कसा है और कहा है कि इन साढ़े तीन वर्षों में शराब बेचने, रेत खनन में मजबूर रही ये सरकार की उल्टी गिनती शुरू हो गई है और अब मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को जनता की याद आ रही है और अब यह दौरे पर निकल रहे हैं।
साढ़े तीन वर्षों तक शराब बेचने में मशगूल ये सरकार, साढ़े तीन वर्ष तक रेत खनन करने में ये व्यस्त रही सरकार, अब जब उल्टी गिनती प्रारंभ हो रही है और आदरणीय पुनिया जी की जो रिपोर्ट्स आई है कि विधायकों का परफॉर्मेंस ठीक नहीं है, सरकार का परफॉर्मेंस ठीक नहीं है, तब इनको प्रदेश की जनता की याद आ रही है और अब ये दौरे में निकल रहे हैं। तो मुझे लगता है कि अब बहुत देर हो चुकी है, हासिल कुछ नहीं होना है। एक सरकार के मुखिया को, एक सरकार को लगातार जनता के बीच में जाने की आवश्यकता है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि साढ़े तीन साढ़े तीन वर्ष बीतने के बाद प्रत्येक विधानसभा जाने का ये कार्यक्रम बन रहा है, अर्थात चुनाव के खतरे की घंटी और चुनाव की तैयारियों को लेकर ये अपने दौरे पर जाए, दौरे पर जाए कहीं आपत्ति नहीं है।
तो बीजेपी के इस पूरे बयान पर पलटवार करते हुए पीसीसी चीफ मोहन मरकाम ने कहा कि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल लगातार जनता के बीच जाते रहे। उन्होंने आगे कहा कि कोरोना काल के दौरान भी मुख्यमंत्री भूपेश बघेल पीछे नहीं रहे, बल्कि लोगों के बीच जाकर उनकी समस्याओं को भी जाना है। बीजेपी पर तंज कसते हुए उन्होंने कहा कि बीजेपी के लोग तो अपने घरों से नहीं निकले, लेकिन हमारे जनप्रतिनिधि, मंत्री, विधायक सभी जनता के बीच गए। यह उसी का परिणाम है कि हमने प्रदेश में सभी चुनाव में जीत हासिल किया।
माननीय मुख्यमंत्री जी आज से सरगुजा दौरे पर निकले हैं और हमारी सरकार के साढ़े तीन साल की उपलब्धियों, नीतियों, योजनाओं का लाभ आम जनता को मिल रहा है, नहीं मिल रहा है, वो ज़मीनी हकीकत जानने का प्रयास करेंगे। हमारे कार्यकर्ताओं से मिलेंगे, उनसे फीडबैक लेंगे, अधिकारियों से मिलेंगे, तो कहीं ना कहीं लोगों की क्या राय है हमारी सरकार के प्रति, वो भी जानने समझने का प्रयास करेंगे। और 2023 के चुनाव से पहले, डेढ़ साल पहले हम लोग आगे की रणनीति कैसे काम करें।